Most welcome in my channel Knowledge Point. आज हम सभी समझेंगे हार्डवेयर और Software के विषय में। जैसा कि कुछ भैया बहन का जो कंप्यूटर सब्जेक्ट है उसमें जो चैप्टर दिए गए हैं वो हार्डवेयर और Software से रिलेटेड हैं, जिसमें हार्डवेयर और Software के विषय में बताया गया है। इसलिए आज हम सभी इस वीडियो के माध्यम से ये समझने का प्रयास करेंगे कि हार्डवेयर किसे कहते हैं, Software किसे कहते हैं, हार्डवेयर और Software में क्या अंतर होता है। कंप्यूटर के मुख्यतः दो भाग होते हैं, हार्डवेयर और Software. Without hardware and software computer can not do anything. कोई भी कार्य कंप्यूटर नहीं कर सकता है बिना हार्डवेयर और Software की मदद से। कंप्यूटर के ये दो मुख्यतः भाग होते हैं जिनकी मदद से कंप्यूटर कार्यों को संपादित करता है। कंप्यूटर के जो दो मुख्य पार्ट्स हैं, हार्डवेयर और Software, इन्हें जानने से पूर्व एक बार हम समझ लें कंप्यूटर क्या है। Computer is an electronic device. Computer एक यांत्रिक यंत्र है that accepts data, process it and provide output result. जो डेटा को एक्सेप्ट करता है इनपुट डिवाइस की मदद से, प्रोसेस करता है प्रोसेसिंग डिवाइस की मदद से, और then after output result को देता है आउटपुट डिवाइस की मदद से। अब कंप्यूटर के जो दो पार्ट्स हैं, हार्डवेयर और Software, इसके बारे में समझ लें कि हार्डवेयर किसे कहेंगे और Software किसे कहेंगे। हार्डवेयर, पहले इस पे हम चर्चा कर लें। All the input, output and processing components that one can see and touch are called hardware. सभी इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग कंपोनेंट्स जिन्हें हम देखते भी हैं और छूते भी हैं उसे हम हार्डवेयर कहते हैं। जैसा आप सभी को अनुभव होगा, जब आप कंप्यूटर पर बैठते हैं तो बहुत ऐसे कंपोनेंट्स आपके इर्द गिर्द होते हैं जिन्हें आप देख भी रहे होते हैं और छू भी रहे होते हैं, छूते भी हैं। जैसे कि आप कीबोर्ड के माध्यम से जब डेटा एंट्री करते हैं तो आप कीबोर्ड को देखते भी हैं और छूते भी हैं। जब प्रिंटर के माध्यम से आप किसी चीज को प्रिंट कर, करते हैं तो प्रिंटर को आप देखते भी हैं और छूते भी हैं। जब आप मॉनिटर पर किसी रिजल्ट को देखते हैं तो आप उसे देखते भी हैं और छूते भी हैं।
ऐसे कई ऐसे कंपोनेंट्स पार्ट्स हैं जिन्हें हम देखते भी हैं और छूते भी हैं, जिन्हें हम देखते भी हैं और छूते भी हैं, जिन्हें हम देख भी सकते हैं और छू भी सकते हैं, वे सारे कंपोनेंट्स हार्डवेयर कहलाते हैं। कंप्यूटर के वे सारे कंपोनेंट्स जिन्हें हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं, उसे हम हार्डवेयर कहते हैं। अब बात करते हैं Software के विषय में। Software is a recorded set of instruction that control the action of a machine. Software जो होता है वो निर्देशों का एक समूह होता है जिसका कार्य मशीन के एक्शन को नियंत्रित करना होता है। Software के मदद से हम मशीन के कंप्यूटर जो मशीन होता है वो मशीन के जितने भी एक्शन होते हैं वो Software के माध्यम से नियंत्रित किए जाते हैं। Software के मुख्यतः दो प्रकार होते हैं, सिस्टम Software और application Software. System Software allow us to work with the computer. वैसा Software जो कंप्यूटर के साथ वर्क करता है, कंप्यूटर के कार्यों में मदद करता है, उसे हम सिस्टम Software कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण स्वरूप M S DOS, Windows, Unix operating system, ये सारे जो एग्जाम्पल हैं M S DOS, Windows, Unix operating system, ये सब सिस्टम Software के एग्जाम्पल हैं जो कि सिस्टम के कार्यों में उसकी मदद करता है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन Software के विषय में। Set of programs written to perform a specific task, example MS Word, MS Excel, etc. वैसा Software जिसे एक खास उद्देश्य के निमित्त बनाया गया है, जिसे एक खास कार्य के लिए बनाया गया है, जिस पर एक खास उद्देश्य के साथ कार्य किया जाता है, उसे हम एप्लीकेशन Software कहते हैं। जैसे उदाहरण स्वरूप आप जब एमएस वर्ड पे बैठते हैं, जब एमएस वर्ड पे वर्क आप करते हैं, बैठने का मतलब मेरा कहने का भाव है कार्य करना, तो एमएस वर्ड पे जब आप कार्य करते हैं तो एमएस वर्ड पर आप डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं, आप कुछ विशिष्ट कार्य करते हैं। एमएस एक्सेल जिसके माध्यम से हम mathematical function, logical function, general accounting का कार्य करते हैं। जो एक खास उद्देश्य हुआ, एक विशिष्ट कार्य हुआ, उसके निमित्त जिस Software का हम यूज करते हैं वो हमारा Software होता है एप्लीकेशन Software. अब हम बात करते हैं हार्डवेयर के पार्ट्स के संबंध में। द वेरियस मैकेनिकल पार्ट्स, बहुत ऐसे मैकेनिकल पार्ट्स होते हैं हार्डवेयर में, जैसे कि इनपुट, आउटपुट, स्टोरेज डिवाइस।
इनपुट, जैसा कि मैंने पूर्व भी बता चुका हूं कि इनपुट डिवाइस वैसा डिवाइस जिससे हम डेटा एंट्री का काम करते हैं। जब कंप्यूटर डेटा को एक्सेप्ट करता है तो वो इनपुट डिवाइस की मदद से करता है। आउटपुट डिवाइस जिसके मदद से हम आउटपुट रिजल्ट प्राप्त करते हैं उसे हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। इनपुट डिवाइस जैसे उसमें बहुत तरह के डिवाइस उसके एग्जाम्पल हैं, कीबोर्ड है, माउस है, जॉयस्टिक है। इसके बारे में हम डीपली चर्चा अपने अगली वीडियो में करेंगे। Output device, monitor, printer, speaker, ये सारे आउटपुट डिवाइस के एग्जाम्पल हैं। स्टोरेज डिवाइस वैसा डिवाइस जो डेटा का संग्रहण करता है, डेटा को संग्रहित करने का काम करता है, उसे हम स्टोरेज डिवाइस कहते हैं, जो हमारे डेटा को स्टोर करके रखने का कार्य करता है, संग्रहित करके रखने का कार्य करता है, वो स्टोरेज डिवाइस है। जैसे सीडी, डीवीडी, ये CD, DVD, floppy disk, pen drive, इसमें डेटा हम स्टोर करते हैं, ये स्टोरेज डिवाइस है। इनपुट, आउटपुट, स्टोरेज डिवाइस, ये सारे जितने भी डिवाइस का भी हमने आपको एग्जांपल बताए, जिसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं, ये सारे जो डिवाइस हुए वो कौन से डिवाइस के एग्जांपल हुए, वो कौन से डिवाइस हुए, वो हार्डवेयर डिवाइस हुए, जिसे हम देख भी रहे हैं और छू भी रहे हैं। लेकिन जब आप कंप्यूटर पे वर्क करते हैं और कंप्यूटर पर कोई भी परिणाम जब आपके मॉनिटर पर प्रदर्शित होता है, दिखाता है, तो आप उसे जब छूने जाएंगे तो आप मॉनिटर की स्क्रीन को टच कर पाएंगे, उसके अंदर के Software प्रोग्राम्स को या डॉक्यूमेंट्स फाइल को आप छू नहीं पाएंगे जिसे वो प्रदर्शित कर रहा है। तो जिसे हम देख तो पा रहे हैं लेकिन छू नहीं पा रहे हैं, वो Software हुआ, और जिसे हम देख भी रहे हैं और छू भी रहे हैं वो हार्डवेयर हुआ। इस वीडियो के माध्यम से आप समझ चुके होंगे कि हार्डवेयर क्या है, Software क्या है, हार्डवेयर और Software में क्या अंतर है, किसे हम हार्डवेयर कहेंगे, किसे हम Software कहेंगे। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।